तो नमस्कार दोस्तो बाई सेल सिग्नल सौफ़वेर में आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं आज हम analysis करेंगे nifty and bank nifty का कि आज के दिन के अंदर software ने क्या signal दिया था और मैंने आपको telegram group के अंदर क्या trade दिया था उसके बारे में बात करेंगे कोई भी software हो तीन चीज मेन होनी चाहिए perfect entry, perfect exit और कहां तक hold करना है वो तीन बात होनी चाहिए अगर ये बात नहीं है तो आपका कोई भी software हो वो कोई कामकान नहीं है software में condition ये होनी चाहिए कि सही signal पर हमें सही trade मिले जो सही होगा उसमें ही हम trade करेगे, जो गलत होगा उसमें हम trade नहीं करेगे मैं आपको example के डूपर बता देता हूँ कि yesterday जब market शरू था तब हमने buy signal यहाँ पर दिया था और ये buy signal हमारा perfect trade था nifty के अंदर क्योंकि buy के पहले यहाँ उपर की side का arrow लगा था अगर ये arrow आ जाता है तो perfect बन जाता है, confirm बन जाता है, वो definitely उपर जाएगा यहाँ पर आपको already बोला गया था कि market उपर जाने वाला है, आप continue रहे और top level से software ने बोला कि आप exit कर लिजे, market अब गिरने वाला है तो मतलब कि यहाँ से हमें profit booking करना है, अब वेसे ही तरह यहाँ पर आज का trade था, आज सुबह सुबह मैंने टेलिग्राम के अंदर put दिया था, आप चेक कर सकते हैं हमारी history, सुबह सुबह जैसे ही market open हुआ, हमने put दे दिया था यहाँ पर sale signal था, sale के पहले confirm trade था, इसलिए मैंने सभी को sale दिया था, और अच्छी तरह से market निचे गिरा, करीब हम 12 बज़े मैंने सभी को बोल दिया था, profit booking कर लिजे, क्योंकि यहाँ पर profit book के लिए एक उपर की side का arrow आ गिया था करीब हम, एक साड़े 12 बज़े, एक बज़े एक signal जंटेट हुआ, buy करने का, और यह signal मैंने जान बुझ कर, टेलिग्राम के अंदर नहीं दिया क्योंकि सबकुस में यह software का में दे दूगा, तो कोई software purchase नहीं करेगा तो यहाँ पर software ने profit booking करवाया, और उसके बाद, यहाँ पर देखिए, software ने बोला था, कि market में यह और उपर जाने वाला है, hold के यहाँ भी आपको बोला गया था, यह और उपर जाने वाला है, hold के, आज 12 बजे, साड़ा बारा बजे के बाद, market में reversal आया था, और यहाँ पर software ने साफ साफ इंडिकेट किया था bank nifty का भी check कर लेते हैं, तो bank nifty के अंदर भी same position थी, yesterday पर यहाँ पर buy signal दिया था, यह मैंने telegram के अंदर post किया था, हमने call buy करवाया था, 13 तरिक को, आप अमारी history check कर सकते हैं आगे जाकर software ने यहाँ बोला था, कि यह और उपर जाने वाला है, hold के, मतलब कि यह पूरा का पूरा जब railी निकलता है, लंबा उपर चड़ जाता है, तब आपको यहाँ support देता है, कि भई अभी भी रुकना है, market उपर ही जाने वाला है, अभी भी रुकना है, market उपर ही और software को लगा कि अब exit होने का time आगिया है, तो तुरंत आपको बोल दिया exit कर लिजे, आज सुबह सुबह मैंने telegram के अंदर bank nifty का put आपको दिया था, आप सभी लोग को पताई होगा, और आप देखिये यहाँ भी sale signal जंडेट हुआ था, तो हमने put दिया था, sale के पहले confirm trade थ था, क्योंकि sale के पहले नीचे की side का arrow था, और almost put आज हमने almost double हो चुका है, आप सभी लोग को पताई होगा, करीब हम 12.30 मैंने आपको exit करने के लिए बोला था, क्योंकि यहाँ profit booking के लिए उपर की side का arrow आ गया था, उसके बाद यह trade मैंने दिया नहीं था, क्योंकि सब कुछ में दे देता, तो यह software कोई purchase नहीं करेगा, यहाँ पर देखें, buy signal दिया था, और buy देने के पहले software ने बोला था, कि यह और confirm trade है, पकाट trade है, तो इसमें आपको काम करना था, और आपने देखा होगा, करीब हम 12 बजे के बाद market reversal हुआ था, और अच्छी तरह से market उपर गया और software ने दो बार भी इसमें support दिया था, कि hold रखेगा market उपर जाने वाला है, यहाँ भी आपको बोला गया था, कि hold रखेगा market उपर जाने वाला है, हम इस channel पर फ्रीम में, week में तीन बार live करते हैं, तो channel को like करिए, subscribe करिए, share करिए, क्योंकि जबी भी में live होगा, तब profit करवा कर आपके लिए जाओगा, और अगर आपको यह software का demo देखना है, तो मुझे नीचे description box में हमारा contact number दिया गया है, आप मुझे contact कर सकते है, channel को like को subscribe करना मत भूलिएगा, दोस्तों, जय हिन, जय महादेव, जय भोलेनाथ